प्रिय दर्शकों, स्वागत है आपका जैसलमेर टूर के एक और नए vlog में। आज का ये vlog गोल्डन फोर्ट यानी सोनारगढ़ किले से संबंधित है। यह जैसलमेर का प्राचीन दुर्ग है जो जैसलमेर शहर के रेलवे स्टेशन से लगभग एक किलोमीटर दूरी पर शहर के बीचों बीच त्रिकुटा पहाड़ी पर बना हुआ है। इस पहाड़ी को गोरहारा पहाड़ी के नाम से भी जाना जाता है। दरअसल में इस दुर्ग का निर्माण 1156 ईस्वी में जैसल भाटी ने करवाया था। प्रसिद्ध इतिहासकार अबुल फजल ने जैसलमेर किले के बारे में कहा था, अगर आपको सोनारगढ़ पहुंचना है तो आपकी पत्थर की टांगें होनी चाहिए। दरअसल में ये जो दुर्ग है ये 1500 फीट लंबा और 750 फीट चौड़ा त्रिकुटा पहाड़ी की चोटी पर बना हुआ है। आज भी इस दुर्ग में स्थानीय लोग निवास करते हैं। अर्थात सोनारगढ़ में प्रवेश करने के बाद हम इतिहास की पुराने लोगों की जीवन, संस्कृति, रहन-सहन, खान-पान इत्यादि को महसूस कर सकते हैं। फिलहाल हम जैसलमेर फोर्ट के मुख्य दरवाजे के सामने पहुंच रहे हैं। ये पहला दरवाज़ा है जिसे अखे पोल कहा गया है। पोल का मतलब है राजस्थान के जितने भी पुराने दुर्ग किले हुए हैं उनका एक बड़ा सा दरवाज़ा होता था और उस दरवाजे को इतिहास की भाषा में पोल कहा जाता है। तो ये इस दुर्ग के अंदर कुल चार दरवाजे या चार पोल हैं, जिनमें से प्रथम पोल अखे पोल है। अखे पोल से प्रवेश करने के बाद हम दुर्ग के अंदर प्रवेश कर जाएंगे और दुर्ग का अंदर पहला जो आपको पोल दिखता है कुछ इस तरीके से दिखाई देता है, जिस पर लकड़ी के बने ये बड़े-बड़े से दरवाजे। उसके बाद आगे हमें दिखाई देता है सूरज पोल। ये सूरज पोल है जब हम अखे पोल से प्रवेश करके ऊपर आते हैं। इसी सूरज पोल के ऊपर हमारे को इस तरीके से दरवाजे से जाने के लिए रास्ता मिलता है, जो उसी से होकर ऊपर पहाड़ी की चढ़ाई करते हुए ये दरवाजे, ये पोल बनाए गए हैं। दरअसल में इस पोल, इस जो पूरे दुर्ग का निर्माण है बारहवीं सदी में सन ग्यारह सौ छप्पन ईस्वी में जैसल सिंह भाटी द्वारा करवाया गया था। ये जो दुर्ग है, इसके अंदर प्रवेश करने पर दोनों तरफ हमें विभिन्न प्रकार की आर्ट गैलरी और यहाँ के लोगों की रहन सहन की झलक देखने को मिलती है। विभिन्न राजस्थानी हैंडीक्राफ्ट्स, वस्त्र आभूषण भी यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। विभिन्न प्रकार की दुकानें यहाँ पर लगी रहती हैं। ये दुर्ग का प्रवेश का अंतिम चौथा द्वार हम कह सकते हैं, यानी इस प्रवेश, इस द्वार से हम प्रवेश करने के बाद हम दुर्ग के मुख्य प्रांगण तक पहुंच जाएंगे और राजनिवास तक पहुंच सकते हैं। इस इस जो पोल है इसका नाम हवा पोल कहा गया है, क्योंकि जब पहाड़ी के नीचे से कोई व्यक्ति चढ़कर आता था तो इसके यहाँ पर बैठने की व्यवस्था है, आ बैठकर आराम फरमाता था और दोनों तरफ से हवा आती रहती थी। इसी के आधार पर इस पोल का नाम हवा पोल रखा गया है। इस हवा पोल से जैसे ही हम अंदर आएंगे तो एक बाजार नुमा जगह हमें दिखाई देती है, एक मैदान नुमा जगह इस तरीके से। यहीं पर ये एक भवानी मंदिर बना हुआ है और इस मंदिर के आसपास में विभिन्न प्रकार की दुकानें, रेस्तरा, होटल इत्यादि भी वर्तमान में संचालित हैं, जिसमें राजस्थानी खान पान और विभिन्न प्रकार के राजस्थानी व्यंजनों का विदेशी पर्यटक आनंद ले सकते हैं, या आप भी रात्रि को यहाँ पर रेस्तरों रेस्टोरेंट में रह कर रह सकते हैं। अब यहाँ पर ये जो है राजनिवास है जो फ़िलहाल यहाँ पर बंद है, इसे संग्रहालय में बदला गया है। ये संग्रहालय था लेकिन मैं शाम के समय पहुँचा, ये बंद था। दोस्तों, इस दुर्ग के अंदर प्रवेश करने के लिए पचास रुपये की टिकट लेनी पड़ती है। विदेशियों के लिए ये दो सौ पचास रुपये रखा गया है। तो आप अगर कैमरा लेकर जाते हैं तो कैमरे का भी पचास रुपये आपको टिकट लेना पड़ता है। दरअसल में ये जो यहाँ पर सिंहासन दिख रहा है, ये राजा के बैठने का स्थान था, जो सार्वजनिक कार्यक्रमों में बैठकर यहाँ पर देखते रहते थे और पूरे जो भी आ, साल भर में सामाजिक जो कार्यक्रम होते थे उनका संचालन करते थे। अब यहाँ से हम आगे जाते हैं तो दुर्ग के अंदर बहुत सारे जैन मंदिर बने हुए हैं, वो अन्य कई मंदिर हमें देखने को मिलते हैं। दरअसल में इस दुर्ग में आज भी लगभग चार हज़ार लोग, चार हज़ार की जनसंख्या में लोग निवास करते हैं। यह राजस्थान का ऐसा संभवतः एकमात्र दुर्ग है जिसमें अभी भी लोग निवास करते हैं। यह दुर्ग विश्व विरासत सूची में यूनेस्को द्वारा 2013 में शामिल किया गया था और इसका संरक्षण और सुरक्षा के लिए अब इसमें व्यापारिक गतिविधियों को धीरे-धीरे कम किया जा रहा है। दोस्तों, ये जो है हम देख रहे हैं लक्ष्मीनाथ का मंदिर, जिसमें हम प्रवेश करते हैं राजमहल के रास्ते की ओर से, तो अंदर हमें लक्ष्मीनाथ मंदिर दिखाई देता है। मंदिर के बाहर से आने पर हम देखते हैं कि इस तरीके से ये अंदर से मंदिर बना हुआ है। मंदिर के दरवाजे के ऊपर इस तरीके से धातु की चमकदार परत चढ़ाई गई है, जो दूर से देखने पर चांदी की तरह चमकती है। दरअसल में यहाँ पर दुर्ग के ही लोग सुबह शाम मत्था टेकने आते हैं, तो श्रद्धालु या पर्यटक भी बाहर से आने वाले दुर्ग में लक्ष्मीनाथ मंदिर में दर्शन करते हैं। इस दुर्ग के बारे में एक बहुत ही प्रसिद्ध दोहा है, घोड़ा कीजिए काठ का, पग कीजिए पाषाण, अख्तर कीजिए लोहे का, तब पहुंचे जैसाण। तो ये प्रसिद्ध दोहा भी इसी जैसलमेर के दुर्ग के बारे में है। वो कहा गया है कि आपका घोड़ा काठ का होना चाहिए, आपकी टांगें जो है पत्थर की होनी चाहिए, आपका जो अख्तर है ये लोहे का होना चाहिए, तब जाकर आप जैसलमेर दुर्ग में पहुंच सकते हैं। यानी कि ये थार के मरुस्थल को पार करने के बाद हम यहाँ तक पहाड़ी की चोटी तक पहुंच सकते हैं। तो इस तरीके से मतलब ये एक दुर्लभ रास्ते पर बना हुआ, दुर्लभ जगह में, रेगिस्तान में बना हुआ है, इसलिए कवियों ने ऐसा लिखा है। अब यहाँ के लोकल एक जो नागरिक थे उनसे मैंने जानकारी जुटाई और यहाँ के इतिहास के बारे में, लोगों के जीवन के बारे में जानने का प्रयत्न किया। दरअसल में दोस्तों मैं जा रहा हूँ इस तरफ बाहरी परकोटे को देखने के लिए। हालांकि रात्रि होने ही वाली थी, ये संध्या के समय का वीडियो शूट कर रहा हूँ, कुछ देर में अंधेरा होने वाला है। तो दरअसल में यहाँ से मैं जाता हूँ तो दुर्ग की प्राचीर से हम देखते हैं कि यहाँ पर विभिन्न प्रकार की तोपें और अस्त्र शस्त्र रखने के लिए जगह-जगह इस तरीके से दीवार पर परकोटे का निर्माण किया गया है, जहाँ पर दुश्मन के ऊपर से ही पत्थर या अस्त्र शस्त्र से फेंक कर, पत्थर फेंक कर हमला किया जा सकता था। अब तो इस दुर्ग के चारों ओर नीचे जनसंख्या निवास करने लगी है। ये जनसंख्या सत्रहवीं सदी में ही धीरे-धीरे जैसे लोग बढ़ते गए, दुर्ग में लोग की जनसंख्या बहुत ज़्यादा हो गई तो नीचे इस दुर्ग के चारों ओर निवास करने लग गए थे। अब जैसलमेर शहर की लगभग एक चौथाई जनसंख्या आज भी इसी दुर्ग में निवास करती है। ये जो जितने भी दोपहिया वाहन जा रहे हैं, ये इन लोगों के यहाँ पर निवास स्थान बने हुए हैं, इनके घर हैं यहाँ पर और यहीं पर ये लोग दुर्ग में ही रहते हैं। दरअसल में रात्रि के समय ये दुर्ग सोने के जैसे चारों तरफ से चमकता रहता है और इसका मूल कारण है जैसलमेर का पीला बलुआ पत्थर और इसके चारों तरफ अब तो सजावट के लिए इस तरीके से स्वर्णिम लाइटों से रोशनी भी की जाती है। दरअसल में ये जो दुर्ग है, यहाँ पर नीचे जब हम आते हैं मुख्य प्रवेश द्वार के पास में, तो लोग यहाँ पर नीचे बच्चे खेलते रहते हैं और बड़ा ही अद्भुत नज़ारा पूरे दुर्ग का यहाँ से देखा जा सकता है। इतिहास में ये दुर्ग ढाई शाखों के लिए भी प्रसिद्ध है।